Good morning all of you. आज का हमारा topic है four stroke cycle compressed ignition engine. इस topic के antargat आज ham janenge four stroke cycle compressed ignition engine या डीजल इंजन का परिचय और four stroke cycle diesel engine की वर्किंग। तो आइए शुरू करते हैं आज का topic. Four stroke cycle compressed ignition engine को फोर स्ट्रोक डीजल साइकिल के नाम से भी जाना जाता है। इन इंजन्स में फ्यूल के रूप में डीजल का प्रयोग होता है। Suction स्ट्रोक के दौरान केवल ताज़ी हवा को सिलेंडर में खींचा जाता है। Compression स्ट्रोक में इस हवा को हाई प्रेशर पर कंप्रेस्ड किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप एयर का टेम्परेचर अत्यधिक बढ़ जाता है। Compression स्ट्रोक के अंत में फ्यूल यानी कि डीजल को कंप्रेस्ड एयर में इंजेक्टर या ऑटोमाइजर की सहायता से के द्वारा फ्यूल इंजेक्शन पंप की सहायता से हाई प्रेशर पर इंजेक्ट किया जाता है। बारीक फुहार या ऑटोमाइज्ड फ्यूल कंप्रेस्ड एयर के संपर्क में आकर उसके तापमान के कारण स्वयं जलने लगता है। Power स्ट्रोक में जल रहे ईंधन के उच्च तापक्रम के से गैसों का प्रेशर बढ़ता है, जो पिस्टन को नीचे यानी टीडीसी से बीडीसी की ओर धकेलता है। इस प्रकार शक्ति उत्पन्न होती है। इस शक्ति को जो पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर मूव करता है, इस शक्ति को कनेक्टिंग रॉड और क्रैंकशाफ्ट व अन्य पार्टों की सहायता से फ्लाईव्हील तक पहुंचाया जाता है। Exhaust स्ट्रोक के दौरान पिस्टन टी बीडीसी से टीडीसी की ओर चलता है। इस दौरान Exhaust वाल्व खुला रहता है। पिस्टन के दबाव के कारण जली हुई गैसें Exhaust वाल्व द्वारा बाहर निकल जाती हैं। यह साइकिल इंजन के बंद होने तक खुद को दोहराती है, जिसके परिणाम स्वरूप इंजन के चलने का सिलसिला अथवा Power उत्पन्न करने का सिलसिला जारी रहता है। Four stroke cycle compressed ignition engine की वर्किंग, जैसा कि नाम से ही जाहिर है कि फोर स्ट्रोक है, यानी इसमें भी इंजन में Power उत्पन्न होने की क्रिया चार स्ट्रोकों में पूर्ण होती है। Intake स्ट्रोक या suction stroke, compression stroke, power या Expansion स्ट्रोक और Exhaust स्ट्रोक। आइए इन स्ट्रोकों के बारे में बारी बारी जानते हैं। Suction स्ट्रोक, इस स्ट्रोक के antargat पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर मूव करता है, जिसकी और इस समय में इनलेट वाल्व भी खुला रहता है। पिस्टन के मूव करने के कारण जब सिलेंडर में वैक्यूम क्रिएट होता है तो इनलेट मैनिफोल्ड द्वारा फ्रेश एयर सिलेंडर में पहुंचती है। सेकेंड स्ट्रोक या Compression स्ट्रोक, इस स्ट्रोक के दौरान दोनों वाल्व बंद रहते हैं। पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की ओर मूव करता है, जिसके परिणाम स्वरूप सिलेंडर में आई गई फ्रेश एयर दब जाती है, जिसके कारण उसका तापमान अत्यधिक बढ़ जाता है।
तीसरा स्ट्रोक या Power स्ट्रोक। इस स्ट्रोक के दौरान जब Compression स्ट्रोक के अंत में पिस्टन टीडीसी पर होता है, उस समय इंजेक्टर द्वारा हाई प्रेशर के साथ डीजल फ्यूल बारीक धुंध के रूप में कंप्रेस्ड एयर पर स्प्रे किया जाता है। इस स्प्रे के परिणाम स्वरूप हाई प्रेशर के साथ हवा के साथ ये डीजल फ्यूल के बारीक कण मिक्स होते हैं, जिनके परिणाम स्वरूप वो स्वयं जल जाते हैं, क्योंकि डीजल की प्रॉपर्टी है कि 350 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर वह स्वयं जलने लगता है। इस प्रकार इस सिस्टम में फ्यूल को जलाने के लिए किसी भी स्पार्क प्लग की या अन्य ऐसी युक्ति की आवश्यकता नहीं होती है। फ्यूल के जलने के कारण सिलेंडर के अंदर गैसों का प्रेशर बढ़ता है, जिसके परिणाम स्वरूप पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर मूव करता है। इस शक्ति को कनेक्टिंग रॉड वह क्रैंकशाफ्ट की सहायता से फ्लाई व्हील तक पहुंचाया जाता है। चौथा स्ट्रोक है Exhaust स्ट्रोक। इस स्ट्रोक के दौरान Exhaust वाल्व खुला रहता है, पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की ओर मूव करता है। पिस्टन के दबाव के परिणाम स्वरूप जली हुई गैसें Exhaust वाल्व के, के द्वारा सिलेंडर से बाहर निकल जाती हैं। इस प्रकार फोर स्ट्रोक डीजल इंजन या four stroke compressed ignition engine कार्य करता है। इसे एक Animation वीडियो के जरिए समझने का प्रयास करते हैं। Power, Exhaust, suction पहला स्ट्रोक, Compression दूसरा स्ट्रोक, तीसरा स्ट्रोक Power, चौथा स्ट्रोक Exhaust. ये पुनः ये साइकिल अपने आप को दोहराएगा तब तक जब तक कि इंजन को बंद न किया जाए। इस प्रकार four stroke cycle diesel engine काम करता है। आशा करता हूँ आपको आज का टॉपिक समझ में आया होगा। धन्यवाद।